प्रदेश सरकार को घेरने के लिए भारतीय मजदूर संघ ने रूपरेखा तैयार करने का निर्णय लिया है और हमीरपुर में बाकायदा आगामी दो दिनों तक प्रदेश स्तरीय सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें प्रदेश सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने की रणनीति तैयार की जाएगी। सम्मेलन में अखिल भारतीय मजदूर संघ के क्षेत्रीय संगठन मंत्री एवं प्रभारी रामदास पांडे से प्रभारी जगदीश जोशी शिरकत करेंगे। गौरतलब है कि भारतीय मजदूर संघ के द्वारा पिछले एक साल से 26 सूत्रीय मांग पत्र की अनदेखी की जा रही है, जिसके चलते सरकार के प्रति कर्मचारियों में आक्रोश पनप रहा है। भारतीय मजदूर संघ पुरानी पेंशन पॉलिसी बहाल करने के अलावा चार नौ चौदह पदोन्नति नियम को लागू करने के साथ साथ सभी कर्मचारियों के लिए समान वेतनमान लागू करना है। भारतीय मजदूर संघ के कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष डीसी शर्मा ने बताया कि आगामी दो दिनों तक हमीरपुर एनजीओ भवन में प्रदेश मजदूर संघ के कार्य समिति के पदाधिकारी मौजूद रहेंगे। उन्होंने बताया कि बार बार सरकार के साथ वार्ता करने के बाद मांगों को अनदेखा किया जा रहा है, जिस कारण अब मजदूर संघ ने आंदोलन की रूपरेखा तैयार करने का निर्णय लिया है।
ये आज पदाधिकारियों की बैठक है। कल और परसों यानी पाँच और छः को प्रदेश भारतीय मजदूर संघ कार्य समिति की दो दिन की बैठक रहेगी। इस बैठक में जो सभी प्रदेश के सभी सरकारी, अर्ध सरकारी, स्वायत्तशासी और असंगठित क्षेत्र के जो कर्मचारी होते हैं उन कर्मचारियों की मांगे हैं। उन मांगों के बारे में हमने एक 26 सूत्रीय मांग पत्र 7 जुलाई को प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी को दिया था। उन्होंने एक महीने के अंदर हमारी सभी मांगों का समाधान करने और उसके ऊपर एक विस्तृत चर्चा किए जाने हेतु ऐसा आश्वासन दिया था। लेकिन एक महीना क्या, उसके बाद हम 14 अक्टूबर को पुनः उस वार्ता और उस मांग पत्र के परिणाम जानने के लिए उनसे मिले थे शिमला में। लेकिन उसके बाद भी उन्होंने कहा कि ये नवंबर माह तक एक महीने के अंदर हम दोबारा संबंध विभागों से वो सारी रिपोर्ट तलब करेंगे और उसके बाद आपको भारतीय मजदूर संघ के प्रतिनिधिमंडल को वार्ता के लिए बुलाएँगे। अभी दिसंबर महीना में बीत गया, लेकिन अभी तक वो कोई वार्ता आयोजित की नहीं। हमें लगता है कि माननीय मुख्यमंत्री का या तो प्रदेश की अफसरशाही के ऊपर कोई नियंत्रण नहीं रह गया है, और अगर नियंत्रण नहीं है तो ये वार्ता क्यों नहीं की जा रही है? प्रदेश के कर्मचारियों की मांगों की ओर ध्यान क्यों नहीं दिया जा रहा है? ये एक बड़ा विस्मयकारी विषय है और इससे सारा प्रदेश भारतीय मजदूर संघ के कार्यकर्ता आक्रोशित हैं। सभी संगठनों में जो हमारी 150 यूनियनें यहाँ प्रदेश में चलती हैं, उन यूनियनों के जो लोग हैं वो सारे आक्रोशित हैं और उनका उत्पीड़न हो रहा है, उनका शोषण हो रहा है। ट्रांसफ़र के मामले में भी अधिकारी लोग जो हैं वो उनका उत्पीड़न कर रहे, पक्षपातपूर्ण व्यवहार अपनाए हुए हैं। आ, हमारी ये मांग है कि इस समस्या को मुख्यमंत्री तुरंत इसकी ओर ध्यान दें। इस दो दिन की कार्य समिति की बैठक में हम यही निर्णय लेने जा रहे कि यह जो एक वर्ष का समय मुख्यमंत्री जी ने निकाल दिया और एक वर्ष के अंदर भी भारतीय मजदूर संघ के इस बहुमत वाले संगठन के साथ कोई वार्ता नहीं हुई, तो इससे हम लोगों में बहुत सरकार के प्रति भी एक आक्रोश पैदा हुआ है और हम तो भी अभी इस आज के इस बैठक में ये जो आज शुरू होने वाली है, इस दो दिन बैठक में इस सारे मांग पत्र और प्रदेश सरकार की कार्य प्रणाली पर विचार करेंगे और अगले कार्यक्रम आगे क्या आंदोलन किया जाना है या क्या करना है हमको, ये इस बैठक में सारा सब कुछ तय होगा। प्रमुख रूप से जो हमारी मांगे हैं वो ये हैं कि पुरानी पेंशन पॉलिसी जो है वो बहाल होनी चाहिए। उन्नीस सौ सतानवे की जो नोटिफिकेशन हुआ उसको रद्द कर दिया गया था, उसके अनुसार पेंशन मिलती है वो होनी चाहिए। नौ चौदह की एक जो पदोन्नति का नियम है वो होना चाहिए। मिनिमम वेजेस एक्ट के अंतर्गत अठारह हज़ार रुपये मिनिमम वेजेस प्रत्येक कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारी और दूसरे जो दिहाड़ीदार उन सब के लिए वो ऐसा वेतनमान लागू होना चाहिए। तो फिर और भी जो स्थानांतरणों में उत्पीड़न हो रहा है वो भी होना चाहिए। प्रदेश के अराजपत्रित कर्मचारियों के भी, वो भी हमारे भारतीय मजदूर संघ से संबद्ध संगठन है, उसके पूरे जिला स्तर तक चुनाव हो चुके हैं, लेकिन प्रदेश स्तर की जो फेडरेशन है उसके जो चुनाव होने, उस चुनावों को भी प्रदेश सरकार की दखलंदाजी के कारण वो अभी तक वो चुनाव नहीं हो पा रहे। उस चुनाव में भी सरकार को अपना अपनी दखलंदाजी बंद कर करके वहाँ पर एक विधिवत और निष्पक्ष चुनाव करवाने की व्यवस्था करनी चाहिए और इस प्रकार से हमारी प्रमुख प्रमुख इस प्रकार की ये मांगें चल रही हैं।